जिस ट्रेन हादसे में 280 लोगों की जान चली जाए, जिसे देखकर दिल पसीज जाए, आखिर उसे कैसे कोई सांप्रदायिक रंग दे सकता है? लेकिन हैं कुछ शर्म जिनके आसपास भी नहीं दिखाई देती, शायद इंसानियत का तार तार होना इसी को कहते हैं। हम बात करें उड़ीसा के बालासोर में हुए भीषण ट्रेन हादसे की। इस दुर्घटना के कुछ ही घंटे बाद सोशल मीडिया पर रेल हादसे को कुछ लोग सांप्रदायिक रंग देने की कोशिश करने लगे, जिसे लेकर Odisha Police ने एक चेतावनी वाला बयान भी जारी किया। पुलिस ने ऐसा करने वालों को मैसेज देते हुए लिखा, ये देखने में आया है कि कुछ सोशल मीडिया हैंडल्स शरारती तरीके से बालासोर में हुए दर्दनाक ट्रेन हादसे को सांप्रदायिक रंग दे रहे हैं। ये बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है। उड़ीसा जीआरपी दुर्घटना के कारणों और अन्य सभी पहलुओं की जांच कर रही है। हम सभी से अपील करते हैं वे इस तरह के झूठे और दुर्भावनापूर्ण पोस्ट को प्रसारित करने से बचें। पुलिस ने चेतावनी दी कि अफवाह फैलाकर सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने की कोशिश करने वालों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। Odisha Police की चेतावनी ऐसे समय में सामने आई जब ट्रेन दुर्घटना को कुछ तस्वीरों के जरिए कुछ लोग सांप्रदायिक रंग देने की कोशिश करने लगे। The random Indian नाम के एक Twitter यूजर ने ड्रोन द्वारा खींची गई एक फोटो शेयर की। इसमें दुर्घटना वाली जगह के पास एक मस्जिद होने का दावा किया गया। एक तीर जैसे साइन के जरिए एक सफेद इमारत को मस्जिद बताया गया। इस यूजर ने फोटो में कैप्शन दिया, बस इतना कहना चाहता हूं कि कल यानी कि दुर्घटना वाला दिन शुक्रवार था। हिंदुस्तान टाइम्स के मुताबिक ये ट्वीट एक थ्रेड का हिस्सा था जिसमें इस यूजर ने ट्रेन हादसे के लिए मुस्लिमों को जिम्मेदार ठहराने की कोशिश की। देखते ही देखते Twitter पर ये ट्वीट वायरल होने लगा। कई और लोग भी ट्रेन हादसे वाली जगह के बगल में मस्जिद होने का दावा करने लगे। बात फैली तो कुछ फैक्ट चेक करने वाली न्यूज वेबसाइट्स ने कथित मस्जिद की असलियत बता दी। फैक्ट चेक करने वाली वेबसाइट बूम फैक्ट चेक के अनुसार ट्रेन दुर्घटना वाली जगह के ठीक बगल में एक मस्जिद स्थित है। ये बात पूरी तरह गलत है। वायरल हो रहे ट्वीट में जिस इमारत को मस्जिद बताया गया, असल में वो इस्कॉन मंदिर है। बूम फैक्ट चेक ने अपनी रिपोर्ट में दुर्घटना स्थल की कई तस्वीरों की पड़ताल की और उनकी तुलना Twitter पर मस्जिद बताकर वायरल की गई तस्वीर से की। पाया गया कि वायरल तस्वीर में हाईलाइट की गई इमारत मस्जिद की तरह नहीं दिखाई देती, बल्कि वह एक मंदिर है। एक अन्य फैक्ट चेक करने वाली वेबसाइट ऑल्ट न्यूज ने इस मसले पर इस्कॉन मंदिर के अधिकारियों से संपर्क किया। उन्होंने इस बात की पुष्टि की कि बालासोर ट्रेन दुर्घटना मंदिर के पास स्थित पटरियों पर ही हुई थी। अधिकारियों ने इस बात की भी पुष्टि की कि दुर्घटना स्थल के बगल में जो सफेद इमारत दिखाई दे रही है वो असल में इस्कॉन मंदिर है। इन दो फैक्ट चेक करने वाली वेबसाइट्स के अलावा भी कई न्यूज़ एजेंसीज ने सफ़ेद इमारत के पास जाकर उसकी तस्वीरें दिखाई हैं, जिनसे पता लगता है कि वो इमारत एक मंदिर है। आपके लिए ये जानकारी लेकर आए थे हमारे साथी अब है। मेरा नाम दिव्यांशी सुमराव है। देखते रहिए The Lallantop. बहुत बहुत शुक्रिया।